सब्र की उंगली पकड़, सब्र की उंगली पकड़ हम इतना चले, सब्र की उंगली पकड़ हम इतना चले कि रास्ते हैरान हो गए। जी हाँ दोस्तों, मेरा नाम है Dipa Sharma और आप सबका मैं अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ। तो दोस्तों, आज का जो हमारा topic है वो है सब्र के बारे में, यानी patience के बारे में कि भैया हमें कितना ज़्यादा धैर्य रखना पड़ेगा, कितनी सारी चीज़ों को करने के लिए हमें थोड़ी शांति बनाए रखनी पड़ेगी ताकि हम जो करना चाह रहे हैं वो कर पाएँ। ओके, तो दोस्तों धैर्य कैसे काम करता है, किस तरह से चीज़ें होती हैं, वो आपको मैं एक स्टोरी के माध्यम से आपको बताऊंगी कि कैसे होती हैं चीज़ें। ओके, एक गांव में एक आदमी था, उसको कुआं खोदने के लिए बोला गया क्योंकि पानी की ज़रूरत थी। तो उसने बोला चलो ठीक है मैं कुआं खोदता हूँ। तो उसने अगले दिन से कुआं खोदने का काम स्टार्ट किया। तो उसने जब ज़मीन खोदनी स्टार्ट करी तो उसने कम से कम ग्यारह, हाँ ग्यारह फीट के आसपास उसने एक गड्ढा खोदा। लेकिन उसके बाद उसने देखा उसमें तो पानी ही नहीं है, तो उसने उसको छोड़ दिया। उसके बाद उसने थोड़ी सी आगे जाके थोड़ी और दूसरी जगह लेके वहाँ उसने खोदना स्टार्ट किया। उसने वहाँ पर भी खोदा, कम से कम बारह तेरह फीट तक उसने वहाँ पर भी खोदा, मगर वहाँ पर भी पानी का कोई नामो निशान नहीं था। उसके बाद फिर उसने तीसरी जगह तलाश करी। उसने तीसरी जगह तलाश करके फिर उसने क्या किया, वहाँ पे भी खोदना स्टार्ट किया, मगर वहाँ पर भी उसको पानी नहीं मिला। तो उसने फिर हार मान ली। उसने सोचा चलो इतनी इतनी जगह खोद लिया लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ, पानी है ही नहीं कहीं पे। उसने उस जगह पे ही बिल्कुल अपने आप को छोड़ दिया कि कोई फ़ायदा नहीं कुछ करने में। तभी उसी गांव का एक दूसरा आदमी वो वहां पर आया और उसने सोचा चलो मैं कोशिश करता हूँ। तो जो उसने सबसे ज़्यादा, जो सबसे लंबा और सबसे गहरा गड्ढा जो उसने खोदा था, उसने बस उसी में खोदा और ठीक उसके एक फुट के अंदर ही पानी निकल आया। तो देखा दोस्तों, पहले वाले आदमी ने कितनी कोशिश करी, जबकि उसने तीन तीन जगह इतना इतना खोदा, इतने में तो वो तीन बार पानी, तीन कुएं खोद सकता था वो। लेकिन उसने क्या करा, हर बार उसने हिम्मत हार दिया क्योंकि उसने धीरज नहीं बना के रखा। क्योंकि किसी काम को जब हम जब हम लोग कर रहे हैं तो उसके ऊपर कंटिन्यू काम करते रहे। ऐसा नहीं है एक बार में अगर हम लोग patience अगर खो देंगे तो चीज़ें नहीं हो पाएंगी। कोई भी चीज़ हो ज़िंदगी में, कोई भी हम काम करते हैं, चाहे हम लोग स्टूडेंट हो, तो भी अगर कंटिन्यू नहीं पढ़ते रहेंगे ना तो उस चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं होगा। कुछ दिन के लिए छोड़ दिया, चलो ये नहीं आप छोड़ो, ये चलो ठीक है, ये नहीं चलो छोड़ो, ये छोड़ो। वही एक बिजनेसमैन के लिए भी होता है। अगर उसने आज स्टार्ट किया कि चलो मैं आज ये बिजनेस स्टार्ट करता हूँ और बहुत बढ़िया मुझे अर्निंग देगा, बहुत अच्छे मुझे बेनिफिट देगा, उसने स्टार्ट कर लिया, लेकिन कुछ दिनों बाद में अगर उसमें कुछ भी नहीं वर्कआउट हो रहा तो क्या वो छोड़ देता है, चल छोड़ यार दूसरा काम स्टार्ट करता हूँ। फिर उसमें भी कुछ नहीं हुआ, चलो छोड़ यार तीसरा काम स्टार्ट कर देता हूँ। तो दोस्तों सबसे ज़रूरी और इम्पोर्टेंट बात यह है कि हमें इस चीज़ को समझना चाहिए कि जब हम कुछ भी शुरू करते हैं तो उसको हमें टाइम देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि टाइम के साथ ही वो चीज़ें बनेंगी, टाइम के साथ ही साथ आपके अंदर एबिलिटी आएगी, आपको सीखना भी तो है। ऐसा थोड़ी है कि कुछ भी आया और फटाफट हो गया। आप अगर कोशिश करोगे कि हथेली पे सरसों उग जाए, वो नहीं होगी मेरे भाई, कभी नहीं हो पाएगी, है ना। तो इसके लिए आपको टाइम देना पड़ेगा चीज़ों को, चाहे वो कोई भी हो। अब आप रिलेशनशिप की बात ले लो, आप सोचते हो ना कि चलो चंद दिनों के अंदर ही प्यार हुआ, सब अच्छा है, सब बहुत बढ़िया है, चलो शादी कर ली, उसके बाद में क्या होता है, बहुत जल्दी एक दूसरे के असली रंग सामने आ जाते हैं। लेकिन वो भी क्या है, वो भी एक टाइम के साथ धीरे धीरे आप एक दूसरे को एक्सेप्ट कर लोगे, आपको पता चल जाएंगी कि चलो उसके अंदर क्या चीज़ें हैं, मेरे अंदर क्या चीज़ें हैं, कहाँ तक चीज़ें मैनेज हो सकती है, एडजस्ट हो सकती है, एडजस्ट करके चलते हैं। तो किसी भी चीज़ को टाइम तो देना ही पड़ता है। तो ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि हम लोग आजकल के टाइम पे patience बिल्कुल भी नहीं रख पाते, क्योंकि हम सोचते हैं फटाफट चीज़ें हो जाए, इंस्टेंट इंस्टेंट। अरे भाई लाइफ इंस्टेंट नूडल थोड़ी है कि फटाफट करा और सब चीज़ें अपने आप हो जाएंगी, वो कभी नहीं हो सकती। तो उसके लिए आपको चीज़ों को टाइम देना पड़ेगा। आप जब किसी चीज़ के लिए प्लान करते हो ना, तो आपको long term goal आप डिसाइड करते हो कि भाई अगले पाँच साल में आप अपने आप को कहाँ देख रहे हो, अगले पाँच साल में आप एज अ स्टूडेंट क्या सोच रहे हो अपने लिए, अगले पाँच साल में एज अ बिजनेसमैन क्या सोच रहे हो। मतलब हर कोई अपने लिए अगले पाँच साल तक या दस साल तक के लिए अपने गोल आप डिसाइड करो, सोचो। बाकी चलो वो तो भगवान के ऊपर है, और भगवान जी कैसे कहते हैं, मगर फिर भी हमें ये तो दे रखा है ना सोचने के लिए, तो कम से कम इसका इस्तेमाल करते हुए हम अपने लिए सोचिए कि हम क्या क्या कर सकते हैं, हम क्या करने वाले हैं, है ना। तो आप लॉन्ग टर्म पे आप जो प्लान करते हो ना, उसको ये आपका patience बहुत हेल्प करेगा, क्योंकि आपको लगेगा कि नहीं मुझे इमीडिएटली मुझे गिव अप नहीं करना है, मुझे चीज़ों को टाइम देना है, टाइम के साथ में पता नहीं क्या क्या चीज़ें चेंजेस होने वाली और वो मिलेंगी। आप अगर आज सोच रहे हो ना कि देखो कुछ भी नहीं वर्कआउट हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा, चीज़ें काम नहीं कर रही, काम नहीं कर रही है, लेकिन ऐसा नहीं है। वो धीरे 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 चीज़ें काम कर रही हैं, लेकिन उसका रिजल्ट पता है कब मिलेगा? आपने जितने एफर्ट्स लगाए हैं ना, उनका रिजल्ट आपको एक बार में जब वो सब चीज़ें हो जाएंगी तब मिलना स्टार्ट होगा। छोटे से छोटे जो आपने एफर्ट्स लगाए हैं ना अपने काम को, वो भी आपको फल देंगे, बिल्कुल वो भी आपको फल देना स्टार्ट करेंगे। तो पहले ना ज़्यादा उम्मीदें मत लगाओ, पहले काम करो, दिल खोल के काम करो और काम के साथ देखो फिर आपको कितनी सब चीज़ें चेंजेस आती है। ओके, तो patience अगर आपके अंदर है तो आप अपने long term goal आप बना सकते हो। ओके, दूसरा ये है कि आप अपने लिए अच्छी चॉइस कर सकते हो किसी भी चीज़ के लिए, चाहे वो रिलेशनशिप हो सकती है, चाहे आप, आपका कोई काम हो सकता है, या आप डे टू डे लाइफ में जो चीज़ें फेस करते हो। जैसे सपोज कई बार ऐसा होता है ना, छोटी मोटी आपस में बहसबाजी हो जाती है उस जगह पे ना, तो आपको पता है कि आपने अगर कुछ बोला तो चीज़ें ज़्यादा बढ़ जाएंगी, तो उस जगह में क्या करते हैं, उस जगह में चुप्पी मार लेते हैं कि चल छोड़ यार, कुछ होना नहीं, फालतू में अपना भी क्यों टेम्पर हाई करना, लेट इट बी, छोड़ देते हैं। तो उस जगह पे हम लोग patience रख लेते हैं, तो वो हमारे ही काम आता है ना, हमारे ही काम आता है, क्योंकि फालतू में चीज़ों को इतना उलझाने में फ़ायदा क्या है यार, जब आपको पता है कि आप उसके साथ रहना है, उन्हें आपके साथ रहना है, चीज़ें कुछ बदलनी है नहीं, वैसे ही रहना, तो ठीक है ना, थोड़े टाइम के लिए अपने आप को उस चीज़ से निकाल दो। नहीं तो क्या होगा, आपने भी अगर बराबर की लड़ाई अगर कर ली तो उसके बाद में फिर सारा दिन आपका वैसे ही जाएगा, है ना। तो ये आपकी अपनी चॉइस है। कई बार ऑफिस में भी होता है ऐसी, बहुत सारा आपने अच्छा काम करा है लेकिन आपको किसी चीज़ पे क्रेडिट आपको मिला ही नहीं, सारा सब कुछ आपके साथ वाले आपने जो आपके कलीग है उसने हर चीज़ों में कर लिया कि चलो मैंने करा मैंने करा, उस जगह में आपको दुख लगना या बुरा लगना वाजिब है, मगर फिर भी आप सोचते हो चल छोड़ना यार, कोई नहीं, मेरा एक एक्सपीरियंस ही तो मैंने गेन करा, इट्स ओके।
तो अगर आप इस तरह की चॉइस आप करते हो ना लाइफ में, तो आप सच्ची में पक्के वाले, आप patience वाले हो बिल्कुल, है ना। क्योंकि ठीक है ना यार, देखो हमारे किस्मत में जो है वो कोई हमसे लेके नहीं जा सकता, कोई छीन के नहीं लेके जा सकता। जो हमारे अपने लिए है, जो ऊपर वाले ने हमारे लिए सेट करके रखे ना, हमारे लिए प्लान, हमारे लिए जो गोल मारे हैं, वो अपने पास ही रहेंगे। दुनिया चाहे जितने भी हाथ पैर मार ले, कुछ भी कर ले, कुछ नहीं होना उनसे, क्योंकि जो हमारा है ना वो सिर्फ हमारा ही है, उससे कोई नहीं छीन सकता, कोई नहीं छीन सकता। तो ये एक अगर आपके अंदर का जज्बा रहता है ना हमेशा कि भाई मेरा जो है मेरा ही रहेगा, वो कहीं नहीं जाने वाला, तो चाहे कुछ भी जाए, भाड़ में जाए दुनिया, कोई फर्क नहीं पड़ता अपने आप को। ओके, तो अपने लिए बेटर चॉइस आप कर सकते हो। दोस्तों, आपने सोचा है कि आप अपना कोई नया स्किल डेवलपमेंट करोगे, कुछ ऐसी चीज़ है जो आपने पहले कभी नहीं करी, आप उस चीज़ पे काम करोगे। अब ये भी हो सकता है, सपोज आपने ड्राइविंग के बारे में सोचा कि चलो यार मैंने ड्राइविंग नहीं करी है, मैं ड्राइविंग सीखना चाहता हूँ। तो आप एक दिन गए, दो दिन गए, तीन दिन गए, उसके बाद आपने छोड़ दिया, ए मुझसे नहीं होता, फालतू में क्या है यार ये सब चीज़ें। लेकिन सीखने के बाद भी तो आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत है ना। प्रैक्टिस करोगे तभी तो जितना, क्योंकि चलाओगे जितना उतना ही आपका हाथ बैठेगा और उतना ही आपको पता चलेंगी चीज़ें कि भाई किस साइड पे आपको मुड़ना है, कहाँ ट्रैफिक आएगा, क्या करना है, किस तरह से क्या चीज़ें करना है। क्योंकि एक होता है थियोरेटिकल नॉलेज, है ना, वो उतनी अपने लाइफ में काम नहीं आती है, अपने को लाइफ में काम आती है प्रैक्टिकल नॉलेज। क्योंकि जितनी चीज़ों को हम प्रैक्टिकली देख चुके होते हैं ना, वो हमें जितना ब्रॉड व्यू चीज़ों को लेके हम समझ पाते हैं, वो खाली थियोरेटिकल नॉलेज में कभी नहीं हो पाएगा, नेवर एवर। हम्म, एक और है दोस्तों, आपने नोटिस करा होगा, देखो कई सारे लोग बहुत ज़्यादा झगड़ालू होते हैं, बहुत सारी चीज़ों को लेके चीख चिल्लाना चालू रहता है उनका, बहुत सारी परेशानियां रहती है, उनके साथ में ज़्यादा लोग उलझने की कोशिश नहीं करते, उनको दूर से ही नमस्ते करते हैं कि भैया ठीक है, इसके साथ तो इतना ही भतेरा, इनसे ज़्यादा अपने को बातें नहीं करनी है। मगर जो बहुत ही patience वाला बंदा है, थोड़ा शांति बनाए रखता है, थोड़ा धीरज रखता है अपने अंदर, आप नोटिस करना उसके पास सबसे ज़्यादा लोग जाते हैं और उसके साथ अपनी बातें शेयर करते हैं, उसको अपनी प्रॉब्लम शेयर करते हैं। क्यों? क्योंकि उसके अंदर सुनने की पावर है, वो सुन सकता है, हो सकता है आपको अच्छे सोल्यूशन भी दे दे, है ना। कि तो क्या होता है, ये आपको लोग, जो इस तरह का बंदा होता है जो बहुत patience रखता है, उसके तरफ लोग ना ऐसे अट्रैक्ट होकर आ जाते हैं, क्योंकि एक मैग्नेट की तरह काम करता है वो, बिल्कुल। तो आपकी पर्सनैलिटी भी ऐसे ही बन जाएगी। अगर आप बहुत ज़्यादा चीज़ों को लेके चीखना चिल्लाना ये सब चालू रखोगे तो nobody will like you, nobody, है ना। तो अपने आप को अगर अच्छा बनाए रखना है, आप, आप चाहते हो कि लोग आपको पसंद करें, है ना, और आपके साथ टाइम बिताना उनको अच्छा लगे और आपसे दोस्ती करे, तो अपने अंदर ना ये patience जरूर लेके आओ, अपने अंदर ये धीरज जरूर लेके आओ, तभी तो आप मैग्नेट बनोगे और लोग आपकी तरफ यूं खींचे चले आएंगे। ओके, तो ये भी कर सकते हो। ऑलराइट, हाँ दोस्तों, एक चीज़ और है, अगर आप ना बहुत ज़्यादा patience रखते हो तो आपके अंदर ना आपकी फिजिकल हेल्थ और मेंटल हेल्थ दोनों बहुत अच्छी होती है। और जब अगर हमारे मेंटल, क्योंकि क्या होता है ज़्यादा पचड़े में पड़ते नहीं, ठीक है जो हुआ सो हुआ, ओके फाइन व्हाटएवर, मेरा जो है मेरे पास रहना, मतलब एक जो पॉजिटिव एटीट्यूड आप अगर अगर अपने बिल्ड कर लेते हो ना, तो उसके बाद में क्या होती है, चीज़ें हमें ज़्यादा परेशान नहीं करती, हमें बहुत ज़्यादा दिक्कतें नहीं आती उनसे, क्यों हमें पता है ठीक है अभी हम हैंडल कर लेंगे। तो हमारा जो मेंटल लेवल ये बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है ना, वो हमारे फिजिकल पे भी बहुत ज़्यादा फर्क डालता है। तो ये दोनों चीज़ें इससे होती हैं। अगर हम लोग बहुत ज़्यादा patience रखना सीख जाते हैं और चीज़ों को हैंडल करना सीख जाते हैं, तो फिजिकली और मेंटली दोनों हमारे बिल्कुल बल्ले बल्ले, फिर तो हमें कोई टेंशन ही नहीं है, हम लोग बिल्कुल फिट एंड फाइन रहेंगे। फिर तो, फिर तो भैया चाहे कुछ भी आ जाए, हम हर चीज़ों से लड़ लेंगे एकदम। <laughs> है ना? तो और हाँ, एक चीज़ और दोस्तों, देखो क्या होता है, जब हम थोड़ा patience रखना सीख जाते हैं ना, तो हमारे अंदर ना ऑटोमेटिक ही ना एक काइंडनेस वाली फील आ जाती है, क्योंकि हमें पता होता है कि जो सामने वाला बंदा है वो किस किस सिचुएशन से अभी जूझ रहा है, क्योंकि वो समझ नहीं पा रहा है, उसके लिए बहुत चीज़ें बहुत ज़्यादा हार्ड हो रही है, बट आप उस टफ सिचुएशन से निकले हुए हो, इसलिए आप उसको, आपको पता है कि आप उसको कैसे हेल्प कर सकते हो, कैसे उस जगह पे आप उसको समझ सकते हो। कुछ भी नहीं ना, किसी भी तरह की हेल्प नहीं तो कम से कम सुनना, किसी को सुनना, वो भी बहुत बड़ी हेल्प हो जाती है। तो वो जब उस सिचुएशन पे है लेकिन आप उससे निकल चुके हो, तो उसके दर्द को, उसकी तकलीफ को आप अच्छे से समझ सकते हो, तो आपके अंदर ना वो काइंडनेस वाली फील ऑटोमेटिक आ जाती है। जब भी कोई इस तरह की सिचुएशन में होता है तो आप उसको समझा सकते हो, बता सकते हो कि दोस्त आप इसको ऐसे हैंडल करो इस तरह से। तो ये जो काइंडनेस है ना, आपकी पर्सनैलिटी को में और निखार लेके आएगी और आपको लोगों के साथ और जुड़ाव होगा, लोग आपसे जुड़ेंगे, आपको पसंद करेंगे और आपके अंदर भी एक पॉजिटिविटी आएगी। क्योंकि आज के टाइम में दोस्त ये बहुत कम लोगों में मिल पाता है कि वो patience के साथ लोगों की हेल्प कर पाए। तो अपने अंदर ना अगर ये क्वालिटी आएगी ना तो कहने क्या, फिर तो अपने अंदर पॉजिटिव चीज़ें लेके आओ, अपने अंदर पॉजिटिव चेंजेस लेके आओ, बहुत ज़रूरी है दोस्तों। अगर आपको लाइफ में आगे बढ़ना है ना और आपको ज़िंदगी में कुछ करना है तो अपने अंदर ना जो होने वाले पॉजिटिव चेंजेस है उनको एक्सेप्ट करो और उनको लो, क्योंकि वो आपको बहुत आगे करने वाले हैं, लाइफ में बहुत आगे लेके जाने वाले हैं। तो उसको आप एक्सेप्ट करो और आगे बढ़ो। और सबसे इम्पॉर्टेंट जो है वो है ये कि आपके अंदर क्या आ जाएगी, आपके अंदर एक शांति की भावना आ जाएगी। आप हर चीज़ों को लेकर शांत और आराम से रहोगे, आपको इतनी टेंशन नहीं होगी चीज़ों की। क्योंकि जब आप इस तरह की चीज़ें प्रैक्टिस करते हो ना डे टू डे लाइफ में, अपने अंदर patience लेके आते हो, अपने अंदर धीरे धैर्य लेके आते हो, तो वो आपको कहीं ना कहीं ना बहुत और लोगों से कहीं बहुत आगे आपको लेके जाता है। क्योंकि आपका जो मेंटल लेवल है ना वो बाकी लोगों के साथ में मैच नहीं करता, उनसे आप लेवल अप हो जाते हो। तो वो जो लेवल अप है ना आपको लाइफ में बहुत ऊपर लेके जाएगा। तो अपने उस लेवल को आपको अप करना है, डाउन नहीं करना है, ओके। तो अपने मेंटल स्ट्रेस के लिए या इन सब चीज़ों के लिए भी आप ये प्रैक्टिस कर सकते हो। और ये प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है दोस्तों, ये प्रैक्टिकल चीज़ें हैं। धीरे धीरे जैसे जैसे आप चीज़ों का एक्सपीरियंस करते जाओगे आपके अंदर ऑटोमेटिक आते जाएंगे। बस क्या है, अपना पॉजिटिव एटीट्यूड रखना है चीज़ों को लेके, कभी भी ना नेगेटिव नहीं होना है। और क्योंकि क्या होता है, जब शांत रखना, शांति रखना सीख जाते हैं ना, तो हमारी लाइफ भी बहुत ईजी हो जाती है। हमें इतना जल्दी गुस्सा नहीं आता, हम उतने जल्दी इरिटेट नहीं होते चीज़ों को। तो ये हमारे लिए बहुत अच्छा है। ओके दोस्तों, तो दोस्तों यही था आज के हमारे वीडियो में। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा और आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ comment section में अपने प्यारे प्यारे कमेंट आप जरूर देना। और जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करना, क्योंकि मैं हर हफ्ते नए नए वीडियोस बना के लाती रहती हूँ आप सबके लिए। ओके, तो अपना ध्यान रखना है, बाहर नहीं जाना है। अगर जो लोग जा रहे हैं तो प्लीज़ अपना ध्यान रखना, बाहर आराम से, तसल्ली से, अच्छे से जाना। सारी सब चीज़ें जो आपको पता ही है क्या क्या करना है भाई, एक साल से प्रैक्टिस करते आ रहे हैं हम लोग ना। सैनिटाइजर है, मास्क है, ये वो, डिस्टेंस मेंटेनिंग, सब सब कुछ करना है, बहुत ध्यान से एकदम अच्छे से जाना है। ओके, एंड एंजॉय करना है, मस्ती करनी है और क्या, बी बिंदास। ओके, टिल then चलो बाय।